Adarsh Dharam सनातन धर्म के सभी परम प्रिय दर्शक श्रोताओं को पंडित जी का सादर राम राम। आज के वीडियो के लिए एक बड़ा सुंदर प्रसंग को चुना गया है और ये प्रसंग सुनाने का मौका दिया है दर्शक मित्र श्रीमती रामगुनी भार्गव जी ने सिधौली जिला सीतापुर उत्तर प्रदेश से। और इनका प्रश्न है कि गुरुजी हनुमान जी ने भीम को क्यों दिए अपने तीन बाल? ये कहाँ का प्रसंग है और इसमें क्या सच्चाई है? तो मैडम रामगुनी जी, आपने एक बढ़िया और चक्कर में डालने वाला प्रश्न किया है। यह बात सत्य है और शास्त्र वर्णित है। एक बार महाराज पांडु स्वर्ग में अपनी सीट पर बैठे थे, अपने सिर को नीचे किए हुए। स्वर्ग में दुखी असंभव। उन्हें देखकर देवराज इंद्र पूछते हैं, स्वर्ग में आने वाला कभी दुखी नहीं रह सकता, आखिर क्या बात है महाराज पांडु? तो उन्होंने सुबकते हुए अपनी अंतिम इच्छा जो अधूरी रह गई थी बताया कि मृत्यु ने मुझे इतनी जल्दी काल कवलित कर लिया, मैं अपनी राजसूय यज्ञ करूंगा वो संकल्प पूरा नहीं कर पाया। हमारे पुत्रों को भ्राताश्री ने इतने कष्ट दिए, बिना पिता के पुत्र और उन पर इतने अत्याचार, इसके बाद भी मेरे पुत्र धर्म की राह से डिगे नहीं और अंत में इंद्रप्रस्थ राज्य की स्थापना करके राजा बन गए हैं। अब मेरी इच्छा है कि मेरे पुत्र पिता के संकल्प को पूरा करें, किंतु मैं यहाँ से सिर्फ देख सकता हूँ, उनको कह नहीं सकता। इंद्र ने कहा कि आपकी समस्या का समाधान देव ऋषि नारद जी करेंगे। पांडवों के पास नारद मुनि आए और उन्होंने युधिष्ठिर से कहा कि स्वर्ग में आपके पिता महाराज पांडु बहुत दुखी हैं। कारण पूछने पर उन्होंने कहा कि पांडु अपने जीते जी राजसूय यज्ञ करना चाहते थे जो न कर सके। ऐसे में आपको राजसूय यज्ञ करके उनकी आत्मा को शांति पहुंचाना चाहिए।
तब पांडवों ने राजसूय यज्ञ के लिए भगवान श्री कृष्ण की सलाह पर सर्वप्रथम जरासंध को मल्ल युद्ध में मारकर उसकी जेल में बंद छियासी राजा मुक्त कराए और वो सब इंद्रप्रस्थ के अधीन हो गए और बाकी के चौदह राजा और जोड़कर राजसूय यज्ञ आयोजित किया। आयोजन को भव्य बनाने के लिए युधिष्ठिर ने यज्ञ में भगवान शिव के परम भक्त ऋषि पुरुष मृगा को आमंत्रित करने का फैसला किया। ऋषि पुरुष मृगा जन्म से ही अपने नाम के जैसे हैं। उनका आधा शरीर पुरुष का था और पैर मृग के समान थे। उन्हें ढूंढने और बुलाने का जिम्मा भीम को सौंपा गया। जब भीम पुरुष मृगा की खोज में निकलने लगे तो भगवान श्री कृष्ण ने भीम को चेतावनी दी कि यदि तुम पुरुष मृगा की गति का मुकाबला नहीं कर पाए तो वो तुम्हें मार डालेगा। इस बात से भयभीत भीम पुरुष मृगा की खोज में हिमालय की ओर चल दिए। जंगल से गुजरते वक्त उन्हें हनुमान जी मिले। भीम ने हनुमान जी को प्रणाम किया और चुपचाप खड़े हो गए। हनुमान जी ने भीम से उनके चिंतित होने का कारण पूछा तो भीम ने हनुमान को पूरी कहानी बताई। हनुमान ने कहा, ये सच है कि पुरुष मृगा की गति बहुत तेज है और उसका कोई मुकाबला नहीं कर सकता। उसकी गति मंद करने का मेरे पास एक उपाय है। क्योंकि वो शिव जी का परम भक्त है, इसलिए यदि हम उसके रास्ते में शिवलिंग बना दें तो वो उनकी पूजा में व्यस्त हो जाएगा और तब तक आप निकल लेना। रुद्रावतार हनुमान जी ने ऐसा कहकर भीम को अपने शरीर के तीन केस तोड़ कर दिए, तीन केस निकाल दिए और कहा कि जब भी लगे कि पुरुष मृगा तुम्हें पकड़ने वाले हैं तो तुम एक बाल वहां गिरा देना। यह एक बाल एक हजार शिवलिंगों में परिवर्तित हो जाएगा। पुरुष मृगा अपने स्वभाव के अनुसार प्रत्येक शिवलिंग की पूजा करेंगे और तब तक तुम आगे निकल जाना। उसके बाद भीम उनकी आज्ञा लेकर आगे बढ़े। कुछ दूर जाकर भीम को पुरुष मृगा मिल गए, जो भगवान महादेव की स्तुति कर रहे थे। भीम ने उन्हें प्रणाम किया और अपने आने का कारण बताया। इस पर ऋषि ने सशर्त जाने के लिए हाँ कर दिया।
उनकी शर्त ये थी कि भीम को पुरुष मृगा से पहले इंद्रप्रस्थ पहुंचना था और अगर वो ऐसा न कर सके तो ऋषि पुरुष मृगा भीम को मार डालेंगे और उनको अपने मित्र शेर को खिला देंगे। भीम ने भाई की इच्छा को ध्यान में रखते हुए हाँ कर दिया और इंद्रप्रस्थ की तरफ पूरे बल से दौड़ पड़े। काफी दौड़ने के बाद भीम ने भागते भागते ही पलट कर देखा कि पुरुष मृगा पीछे आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, तो चौंक गए कि पुरुष मृगा उसे बस पकड़ने वाले ही हैं। तभी भीम को हनुमान जी के बाल याद आ गए और उनमें से एक बाल को गिरा दिया, तो गिरा हुआ बाल हजार शिवलिंगों में बदल गया। अब शिव के परम भक्त होने के नाते पुरुष मृगा हर शिवलिंग को प्रणाम करने लगे और भीम भागता रहा। ऐसा भीम ने तीन बार किया और तब जाकर के वो इंद्रप्रस्थ के पास पहुंच गए। जब वो इंद्रप्रस्थ के द्वार में घुसने ही वाले थे तो पुरुष मृगा ने भीम को पकड़ लिया। हालांकि भीम ने छलांग लगाई थी, पर उसके पैर दरवाजे के बाहर ही रह गए थे। इस पर पुरुष मृगा ने भीम को शेर को खिलाने को कहा। इसी दौरान भगवान श्री कृष्ण और युधिष्ठिर द्वार पर पहुंच गए। उन दोनों को देखकर भीम ने भी बहस शुरू कर दी। अरे भैया, हम आ गए थे, हम तो अपने दरवाजे में पहुंच गए। वो कहते कैसे पहुंच गए, हमने तुमको पकड़ लिया। यही दोनों की बहस चल रही थी। अब वहां भगवान श्री कृष्ण के साथ जब युधिष्ठिर जी पहुंच गए, अब इनकी बहस का जो मौखिक बहस थी, अब थर्ड पर्सन इन लोगों के पास आ गई और पुरुष मृगा ने युधिष्ठिर से कहा कि अब भैया आप हमारा न्याय करो, हमारी ये शर्त थी और हमने इनको पकड़ लिया है। तब युधिष्ठिर ने कहा, भीम के पांव द्वार के बाहर रह गए थे, इसलिए आप सिर्फ भीम के पैर ही खिलाने के हकदार हैं। युधिष्ठिर के न्याय से पुरुष मृगा बहुत प्रसन्न हुए और भीम को मुक्त कर दिया, छोड़ दिया। उन्होंने राजसूय यज्ञ में भाग लिया और सबको आशीर्वाद भी दिया और उनके आशीर्वाद से यज्ञ सहर्ष संपन्न हो गया। तो ये थी कहानी वो उनके तीन बालों की, जो हनुमान जी ने भीम को दिया था। तो उम्मीद करता हूँ कि आपके प्रश्न का समुचित उत्तर मिल गया होगा। अस्तु, जय श्री राम।